इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Power Grid Corporation of India Limited की तरफ से वेरियस ब्रांचों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका P G C I L की तरफ से सत्रह अक्टूबर को निकाला गया है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर आपकी इंजीनियर्स ट्रेनिंग पोजीशंस पर वैकेंसी आई हुई है, जहाँ पर इलेक्ट्रिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स अप्लाई कर पाएंगे। ये संस्था आपकी मिनिस्ट्री ऑफ पावर में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंजीनियर ट्रेनी इलेक्ट्रिकल के लिए। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर टोटल एक सौ चौवालीस पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी और आपकी वैकेंसीज को यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैसे बांटा गया है। सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर अट्ठाईस पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर छः पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स के लिए भी यहाँ पर छः पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। कुल मिलाकर यहाँ पर आपकी एक सौ चौरासी पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में और आपके पास वैलिड गेट स्कोर है दो हज़ार तेईस का, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपकी अपर एज लिमिट के बारे में, तो इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए अपर एज लिमिट यहाँ पर आपकी अट्ठाईस साल रखी गई है और इसके साथ ही यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक या फिर बी एस सी किया है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से और मिनिमम आपके सिक्सटी परसेंट मार्क हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर में यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके किन किन ब्रांचों को एलिजिबल किया गया है। इलेक्ट्रॉनिक में अगर आपने बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे और कंप्यूटर साइंस में अगर आपने इन ब्रांचों में बी बी टेक किया है आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए यहाँ पर आपका अलग अलग वेटेज रखा गया है। इसके आधार पर यहाँ पर आप लोगों का सिलेक्शन रहने वाला है। बात कर लेते हैं आपकी सैलरी के बारे में। तो जो लोग भी यहाँ पर सिलेक्ट होंगे उन्हें शुरुआत में एक साल तक के लिए ट्रेनिंग पर रखा जाएगा। ट्रेनिंग के दौरान सैलरी यहाँ पर आपको ई वन ग्रेड की प्रोवाइड की जाएगी और जैसे यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है इसके बाद में यहाँ पर आपको ई टू ग्रेड की सैलरी प्रोवाइड की जाएगी और इसके साथ ही यहाँ पर आपको अदर अलाउंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे। बात कर लेते हैं आपकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। अगर आप you are, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस आप लोगों को यहाँ पर पाँच सौ रुपये देनी है। अगर आप S C, S T, P W B D या फिर एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है। यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी अट्ठारह साल होनी चाहिए। बात कर लेते हैं आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रखा गया है। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं बीस अक्टूबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी दस नवंबर रहेगी। तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।